अब रूख करते हैं खबरों का मध्यप्रदेश के मुख्यमंतरी शिवराज सिंग चोहान ने दिली में नए मध्यप्रदेश भवन का वलोकन किया इसे के साथ परीसर में पौधर उपन किया गया बतादे कि नए मध्यप्रदीश भवन में मध्यप्रदीश की संस्कृती परंपराएं मुल्य आस्थाएं महापुरुषिम्मा मध्यप्रदीश के एतिहासिक महत्व समेत कई महदवपून स्थलों का दिग दर्शन और समायोजन किया जाएगा इसी के साथ सीम शिवराज ने कहा कि नए मध्यप्रदीश भवन बनने के बाद पुराने मध्यप्रदीश भवन के हिस्से को दिल्ली में मध्यप्रदीश से इलाज के लिए आने वाले मरीजों के परीचनों के लिए आरक्षित रखने की व्यवस्था सुनिशित की जाएगी जिससे उन्हें दिल्ली में इलाज की दौरान रुखने की कोई समस्याना हूँ इसका दिखदर सनु इस नए बदप्रेश भवन में होगा यह हम कॉसिस कर रहे हैं और एक प्रियास यह भी है कि चाहे हमको मिटिंग्स करनी हो बिजनिस बीट करनी हो कोई छोटे कारिकम करनी हो कि वो सब के सब इन हाउस यहीं हो जाएं उसके लिए कोई वोटा लिया आत्रिक्त इस्थान की जगूत ना पड़े तो उसका प्रियास से एक तरफ मदप्रेश की संस्क्रिक है और दूसरी तब जो आधर सक कामकाज हैं हमारे सास की कारी होते हैं वो सब यहीं से संपाजित हो सके ऐसे भवन के निर्मान का यहां प्यास किया जा रहा है जुसी को देखने ने आया था